AQUARIUS AQUARIUS यानी KUMBH राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो पर। तो आज हम AQUARIUS यानी KUMBH राशि के लिए रीडिंग करेंगे, जो HEALTH, WEALTH, CAREER, RELATION सब के लिए ओवरऑल होगी। और लास्ट में हम एक कार्ड गाइडेंस के निकाले के लिए निकालेंगे। ये एक DECEMBER से आठ DECEMBER तक वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग है और ये एक जनरल रीडिंग है, ये सब पर रेजोनेट नहीं होती, लेकिन जितनी जिस पर रेजोनेट होती है प्लीज़ एक्सेप्ट कीजिए और इसको ग्रहण कीजिए और बाकी अपने दोस्तों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए पास कीजिए ताकि वो भी इसका आनंद ले सके, इसको देख सके। तो चलिए देखते हैं यूनिवर्स क्या गाइड कर रहे हैं, आपकी एनर्जी इन दिनों कैसी रहने वाली है। ये आपका HEALTH, WEALTH, students, job, business, singles, RELATIONSHIP and ये गाइडेंस के लिए है। स्ट्रेंथ, ये आपके HEALTH के लिए आया है। तो ये स्ट्रेंथ यानी डर के आगे जीत, ये डर के आगे जीत का कार्ड है। अपनी HEALTH, अपने बल को, अपनी ताकत को बनाए रखिए, अपनी हिम्मत को बनाए रखिए, उसको लूज मत होने दीजिए। और अगर आप बीमार हैं, परेशान हैं, दुखी हैं, तो आपको इसमें एनर्जी बनाए रखने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसा करते हैं तो यूनिवर्स आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली हैं। तो आपको सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा हिम्मत बनाए रखने की ज़रूरत है। डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लीजिए, उन समय पर दवाइयाँ खाइए, घूमिए फिरिए। और जो डाइजेशन इश्यूज आपको हो रहे हैं या पेट से संबंधित जो परेशानियाँ, दिक्कतें हो रही हैं, तो उन पर थोड़ा सा कंट्रोल करने की ज़रूरत है। आप ताज़ा खाइए, बासी खाना मत खाइए और थोड़ा सा पार्क वगैरह में घूमिए, टहलिए और समय पर थोड़ा सा योगा कीजिए, फिजिकल एक्टिविटी कीजिए ताकि आप अपने स्वास्थ्य को ठीक कर सकें, अपनी बीमारी को ठीक कर सकें। तो ये हार के आगे जीत का कार्ड है। अगर आप अपनी हिम्मत हार चुके हैं, मनोबल आपका टूट चुका है, तो हिम्मत मत हारिए, हिम्मत कीजिए, साहस कीजिए। अग, अगर आप हिम्मत करेंगे, कोशिश करेंगे तो धीरे धीरे करके आप फिर से ठीक हो जाएँगे, अपनी HEALTH को ठीक कर पाएँगे, अपने स्वास्थ्य को ठीक कर पाएँगे। तो अपना मनोबल बढ़ाइए, अपनी हिम्मत बढ़ाइए और यूनिवर्स आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है। जो रास्ता आपको लंबे समय से नहीं, नहीं मिल रहा था, डॉक्टर की अपॉइंटमेंट्स या आ, कोई पर्ची वर्ची नहीं बन रही थी या दवाइयाँ नहीं मिल रही थी, तो अगर आप अब कोशिश करेंगे तो वो सब आपका शुरू हो जाएगा। अगर और समय रहते अगर आप उसको शुरू कर लेते हैं, मेहनत करते हैं, एफर्ट लगाते हैं, अपने स्वास्थ्य का ध्यान देते हैं, तो आप अपनी बीमारी से बहुत जल्दी निजात पा सकते हैं, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ये WEALTH के लिए आया है फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स। तो कहीं ना कहीं लग रहा है कि आप के साथ या तो आप किसी के साथ माइंड गेम खेल रहे हैं, या तो आपके साथ माइंड गेम खेला जा रहा है, कोई छल कपट, कोई धोखा हो रहा है आपके साथ, या आप किसी दूसरे को दे रहे हैं। तो लोगों को मैनिपुलेट करना छोड़िए, लोगों की भावनाओं के साथ खेलना छोड़िए, लोगों के पर जादूगरी करना छोड़िए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो भले ही आपके अंदर की ईगो फिलहाल के लिए जीत जाए, लेकिन आपका इंसान हार सकता है या आप आगे जाकर आप हार सकते हैं, जिसका आपको खुद को सामना करना पड़ेगा। तो अपने फ्यूचर को ब्राइट बनाने के लिए, अपने फ्यूचर को अच्छा बनाने के लिए दूसरे की भावनाओं के साथ मत खेलिए। अगर आप फाइनेंस में किसी के साथ धोखा कर रहे हैं, किसी के साथ मैनिपुलेट कर रहे हैं किसी को, या किसी को के साथ माइंड गेम खेल रहे हैं, तो उससे आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है। अगर आप उससे बाहर निकल के ईमानदारी के साथ, लॉयल्टी के साथ अपने बिजनेस में, अपने CAREER में या अपने फाइनेंस में जहां भी आप काम कर रहे हैं, कोई जॉब कर रहे हैं, तो आप अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं। नहीं तो फिलहाल के लिए भले ही आप खुश हो जाएंगे, आपको खुशी मिलेगी, आप दूसरों की, की को दुखी देखकर खुश हो रहे हैं। दूसरों की दुखी के दुख में खुश मत होइए, क्योंकि ये समय आपके ऊपर भी आ सकता है। तो आ, अपने कर्मों को सुधारने के लिए, अपने आप को सुधारने के लिए दूसरों का मजाक मत करिए, या जो आपका मजाक कर रहे हैं उससे आप किनारा कीजिए, उसके साथ क्लियर हो जाइए, क्लियरिटी से बात कीजिए और तब आगे बढ़िए बढ़िए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप आगे बढ़ सकते हैं, नहीं तो आप अपना नुकसान खुद कर सकते हैं। कि नाइट ऑफ वॉन्ड्स, तो ये कोई ना कोई, ये स्टूडेंट्स के लिए आया है, कोई ना कोई गुड न्यूज़ आपके लिए आ रही है, कोई ना कोई संदेश, कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है। जो जिन बच्चों ने टेस्ट दिए थे, जो जॉब के लिए तैयार थे, जो परीक्षा दे चुके हैं, जो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो उनके लिए हो सकता है बहुत जल्दी गुड न्यूज़ आ सकती है। लेकिन अभी आपको उसमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, इंतज़ार करना पड़ेगा। उसमें जो लोग अच्छी तैयारी के साथ हैं, जो अभी परीक्षा देने वाले हैं, उनको समय रहते उसमें एक्शन लेने की ज़रूरत है, मेहनत करने की ज़रूरत है, एफर्ट लगाने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप इसमें ज़रूर कामयाब होंगे, ज़रूर सक्सेस होंगे। लेकिन इतनी भी जल्दबाजी मत कीजिए कि उसमें फ़ायदे की जगह नुकसान हो जाए। पहले उनको सोचिए, समझिए, खूब अच्छे से पढ़िए और डॉक्यूमेंट्स वगैरह देख लीजिए। जहाँ भी आप फॉर्म सबमिट कर रहे हैं उसके बारे में समय, टाइम सब कुछ देखकर आगे बढ़िए। अगर आप ऐसा करते हैं तो धीरे धीरे करके आप अपनी मंजिल पर ज़रूर पहुँच सकते हैं, लेकिन समय रहते आपको उसमें एक्शन लेने की ज़रूरत है, उस पर मेहनत करने की ज़रूरत है। का, कामयाबी आपको ज़रूर मिलने वाली है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स तो ये जॉब के लिए आया है। आप जहाँ आप जॉब कर रहे हैं वो लोग आपको पसंद करते हैं, आपकी तारीफ़ करते हैं, क्योंकि आप अट्रैक्टिव हैं, आप बन ठन कर रहते हैं, सज संवर कर रहते हैं, अपने काम पर ध्यान रखते हैं और आप जहाँ काम कर रहे हैं आप लोगों की परवाह नहीं करते। आप बिना सोचे समझे जो आपको अच्छा लगता है आप वही काम करते हैं, बाकी काम को आप छोड़ देते हैं, किनारा कर लेते हैं। तो अगर आप मिलजुल कर थोड़ा सा काम करते हैं, लोगों की भावनाओं की कद्र भी आपको करनी चाहिए। थोड़ा सा जो आपको अपने आप को प्यार मोहब्बत से आपको पेश आने की ज़रूरत है और जो आप में छोटी मोटी एडिक्शंस हैं, जो बुराइयाँ हैं, उनको भी आपको छोड़ने की ज़रूरत है। आप लोगों से प्यार से पेश आइए, मोहब्बत से पेश आइए और लोगों के प्रति जो अट्रैक्शन है उसको छोड़ दीजिए, जो गलत भावनाएँ हैं उनको छोड़ दीजिए। जो और जो फ़ायदे के साथ जो नुकसान है उनको भी थोड़ा सा देख लीजिए, क्योंकि आप उनकी परवाह नहीं करते हैं, उनकी आप केयर नहीं करते हैं। सिर्फ और सिर्फ आप, आप अपनी जॉब के बारे में सोचते हैं, दूसरों के बारे में नहीं सोचते, समाज के बारे में नहीं सोचते। तो उन उनके बारे में भी थोड़ा सा सोचिए, समाज के बारे में, दूसरे लोगों के बारे में सोचिए। अगर उनके उनको भी साथ लेकर आप चलते हैं, उनकी भावनाओं की कद्र करते हैं, तो आप अपने काम में, अपनी जॉब में काफ़ी अच्छा नेम और फेम पा पा सकते हैं। आप अपनी काफ़ी अच्छी पोजीशन वहाँ पर पा सकते हैं। ये बिजनेस के लिए आया है तो फ़िलहाल के लिए आप सिर्फ और सिर्फ अपने बिजनेस पर ध्यान दीजिए, अपने CAREER पर ध्यान दीजिए, खुद पर फोकस कीजिए। आप अभी के लिए दूसरों की मदद के लिए मत आगे बढ़िए, क्योंकि आप ये सिक्स ऑफ़ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो आप लग्जरी लाइफ जीने वाले हैं, आप एक एक अच्छा अच्छा बिज़नेस आप स्टैंड करने वाले हैं अच्छा बिज़नेस करने वाले हैं, अच्छी अपॉर्चुनिटी विक्ट्री आपको मिलेगी। अगर आप फ़िलहाल के लिए अपने अपने ऊपर काम करेंगे, अपने ऊपर ध्यान देंगे, अपनी पोजीशन बनाएँगे तो धीरे धीरे करके लोगों की मदद खुद ही आप करना शुरू कर देंगे। लेकिन फ़िलहाल के लिए आप अपने ऊपर काम कीजिए, अपने ऊपर फोकस कीजिए, अपने बिज़नेस पर ध्यान दीजिए और उसमें आपको विक्ट्री मिल सकती है, सक्सेस मिल सकती है। जहाँ आप रह रहे हैं लोग आपकी तारीफ़ करेंगे, आपका गुणगान करेंगे, क्योंकि आप एक अच्छे इंसान हैं, लॉयल्टी के और इंसानियत के साथ आप काम करने वाले हैं। तो ईमानदारी के साथ, लॉयल्टी के साथ आप काम करिए, अपने बिजनेस को आगे बढ़ाइए, पैसा लगाइए, खूब मेहनत कीजिए, एफर्ट कीजिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप आगे जाकर नेम और फेम पा सकते हैं, विक्ट्री पा सकते हैं। लोग आपकी तारीफ़ करेंगे। हो सकता है कि आप देश विदेश में भी अपने बिजनेस को धीरे धीरे करके बढ़ा सकते हैं। ये स्टूडेंट्स के लिए आया है, ये सॉरी सिंगल्स के लिए आया है। तो अगर आप किसी प्यार मोहब्बत में हैं, किसी से प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, तो उसमें लग रहा है कि आप काफ़ी अपने आप को बंधा बंधा महसूस कर रहे हैं, काफ़ी आप बोझ उठाए हुए हैं। आपको ये रिश्ता एक बोझ लग रहा है, आप सामने वाले को कुछ नहीं बोल रहे हैं, आप परेशान हैं, कंफ्यूज्ड हैं, दिक्कत में हैं। जो भी उस रिश्ते को लेकर परेशानियाँ हैं, आप खुद उनको हैंडल करना चाहते हैं, खुद उनको उठाना चाहते हैं, उन जिम्मेवारियों को आप अपने ऊपर लेना चाहते हैं। लेकिन अगर आप सामने वाले से कुछ नहीं बोलेंगे, जिम्मेवारियों को अकेले उठाएँगे, इस बोझ को अकेले उठाएँगे, तो आप फिजिकली और मेंटली प्रॉब्लम में आ सकते हैं। आपकी कमर में पेन हो सकता है और आ, आप का ये रिश्ता आगे जाकर ख़राब हो सकता है। तो अगर आप इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उनसे सचमुच प्यार मोहब्बत करते हैं, तो सामने वाले से आपको क्लियर बात करनी पड़ेगी। उनसे इस जो जो भी बातें हैं, जो भी आ, आ, कोई राज है, कोई बात है, कोई मिस्ट्री है, उसको सामने लाना होगा। उसको एक दूसरे को सामने से बात करने की ज़रूरत है, जानने पहचानने की ज़रूरत है। तो जो भी आपके मन में है, जो जो भी समस्याएँ हैं, उनको आप मिलिए, मिलकर एक दूसरे के साथ बांटिए, शेयर कीजिए और तब इस रिश्ते को आगे बढ़ाइए। नहीं तो आगे अभी आपको इस रिश्ते में आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जब तक ये क्लियर नहीं हो जाता, जब तक आप इस बोझ को बांट नहीं लेते, जब तक शेयर नहीं कर लेते। अभी इस बोझ को बांटिए, शेयर कीजिए, एक दूसरे को समझिए, एक दूसरे की भावनाओं की कद्र कीजिए, फिर आगे इस रिश्ते के बारे में सोचिए।
पेज ऑफ स्वॉर्ड्स, ये relationship के लिए आया है। आपका रिलेशन काफ़ी अच्छा रह सकता है, एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत की जा सकती है एक नई एनर्जी के साथ, बचपना छोड़कर यंग एनर्जी के साथ, एक नई उमंग और तरंग के साथ अगर आप इस रिश्ते को, इस रिलेशन को आगे बढ़ाते हैं। और लेकिन कहीं ना कहीं आप मुंहफट हैं, आप जो मर्जी बोल देते हैं, आप बिना सोचे समझे कुछ भी बोलते हैं जो कि रिलेशन में दूरियाँ पैदा करता है, खटास पैदा कर सकता है। अगर आप रिलेशन को, फ्यूचर को आगे अच्छा बनाना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको आमने सामने बैठकर हर बात को क्लियर करना पड़ेगा। इसमें क्लियरिटी की ज़रूरत है। इसको क्लियर कीजिए, प्योर कीजिए, इसमें कोई धंधलेबाजी मत रखिए, इसमें कोई कंफ्यूजन मत रखिए और अपनी वाणी पर थोड़ा सा संयम रखिए, प्यार से, मोहब्बत से उनके साथ पेश आइए। अगर आप इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं और इसमें में शुरुआत करते हैं तो प्यार मोहब्बत के साथ तो आप अपनी मंजिल को पा सकते हैं, आप अपने रिलेशन को आगे बढ़ाने में धीरे धीरे करके कामयाब हो सकते हैं। दासन, ये जनरल गाइडेंस के लिए आया है तो आप अप, अपने इनर चाइल्ड से या जो आपके अंदर जो बच्चा छिपा हुआ है, एक आपको एक बच्चे की एनर्जी के साथ जीने की ज़रूरत है। एक बच्चे की एनर्जी के साथ जिए, खुश रहिए, बच्चों के साथ खेलिए और बच्चों के साथ मौज मस्ती कीजिए। जैसे एक बच्चा रहता है उस तरह से खुशी खुशी जीवन यापन कीजिए। कोई किसी चीज़ के बारे में मत सोचिए, कंफ्यूजन में मत रहिए, परेशानी में मत रहिए। जैसे बच्चे का मन साफ होता है, साफ सुथरे मन मन के साथ आगे बढ़िए, ऑनेस्टी के साथ, लॉयल्टी के साथ आगे बढ़िए, प्यार मोहब्बत के साथ आगे बढ़िए, तो आपको हर चीज़ के, हर रिश्ता, हर काम आपको अच्छा लगेगा, बहुत आपको सुकून देगा, बहुत आपको प्यारा लगने वाला है। यूनिवर्स आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली है। तो अपने इनर चाइल्ड को जगाइए, अपने मन की भावनाओं को सुनिए, अपने अंदर की बात को सुनिए, एक बच्चे की एनर्जी के साथ, एक ऑनेस्टी के साथ, एक ईमानदारी के साथ हर कदम पर चलिए, तो आगे आपको यूनिवर्स आपको आपका साथ ज़रूर देंगे। बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि कमेंट्स से मुझे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है। और इसी तरह अपना प्यार और आशीर्वाद हमेशा मुझ पर बनाए रखिए, क्योंकि इससे मुझे हेल्प मिलती है, प्रोत्साहन मिलता है, प्यार मिलता है। तो फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते, thank you so much.